Hello everyone, welcome to learn math uniquely. आज हम पढ़ेंगे गुणनखंड विधि से वर्गमूल ज्ञात करना। class 8th के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। वीडियो अंत तक देखिएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा सत्रह सौ चौंसठ, इसका हमको वर्गमूल निकालना है। जैसे हम एलसीएम निकालते हैं उसी तरह हम निकालेंगे। सत्रह सौ चौंसठ किस नंबर से पूरी तरह से कट जाएगा, ठीक है। पहले हम छोटे संख्या से शुरू करेंगे, तो पहले हम दो से शुरू करते हैं, ठीक है। दो से हम काटेंगे, दो के पहाड़ा में सत्रह तो नहीं आता है, सोलह आता है, तो दो आठ सोलह हुआ, बचा एक, ठीक है। यहाँ पे एक सोलह, यहाँ पे एक, तो यहाँ सोलह हुआ, तो दो अठे सोलह, ठीक है, और चार, दो दूनी चार, दो हुआ, ठीक है। अब हम फिर से छोटे छोटे अंक से ही हम शुरू करते हैं। अब हम फिर इसे हम दो से कट करेंगे। दो के पहाड़ा में चार, दो के पहाड़ा में आठ आता है, आठ आता है, कैंसिल हो जाएगा पूरी पूरी तरह। अब हम दो से कट करेंगे, दो चौका आठ, दो चौका आठ, दो एक कम दो, ठीक है, ये कट गया। आप देख सकते हैं यहाँ फोर फोर्टी वन है। फोर फोर्टी वन किसी के टेबल में तो नहीं आता है, लेकिन ये थ्री से कट सकता है। तीन से आप काटेंगे हम इसे, तीन एकम तीन, ठीक है, एक बचा तीन, तीन चौका बारह, यहाँ पे दो बचा और तीन सते इक्कीस, ठीक है, एक सौ सैंतालीस आया। अब इसे हम तीन से काटेंगे, तीन से ही ये कटेगा, तीन से काटते हैं, तीन चौका बारह, दो हाथ में, और तीन नवा सत्ताईस, ठीक है। अब ये उनचास आया, उनचास किसके टेबल में आता है, उनचास सेवन के टेबल में आता है, सेवन के टेबल में आता है उनचास, सात सते उनचास हुआ, ठीक है। अब इसे हम सेवन किससे कटेगा, सेवन किससे कटता है, सेवन से ही कटता है। इसे हम लिखेंगे two cross two cross three cross three seven गुना सेवन गुना वन, ठीक है। अब हम दो दो का पेयर बनाएंगे, दो का पेयर, दो का पेयर, दो का पेयर, दो गुना दो है तो इसे हम एक दो गिनेंगे, ठीक है। दो गुना दो है, इसका एक पेयर बना, एक दो तीन गुना तीन है, इसका एक पेयर बना, तो इसे हम दो गुना दो को हम दो लिखते हैं, तीन गुना तीन इसे हम एक तीन लेंगे, सात गुना सात इसका हम एक सात लेंगे, ठीक है। अब इसे गुना करेंगे, तीन दूनी छः, छः सत्ते बयालीस, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। आइए हम सेकंड क्वेश्चन सीखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा फोर एटी फोर, ठीक है। इसका हम वर्गमूल निकालेंगे, जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने निकाला है उसी तरह हम निकालेंगे फोर एटी फोर। हम देखेंगे कि ये किस नंबर से कटेगा, किस नंबर से ये पूरी पूरी तरह कट जाएगा, किस अभाज्य संख्या से ये पूरी पूरी तरह कट जाएगा। ये दो से कटेगा, पहले हम स्मॉल नंबर लेंगे, दो दूनी चार, दो चौका आठ, दो दूनी चार। अब फिर हम इसे दो से कट करेंगे, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो। अब ये एक सौ इक्कीस आया, इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन होता है, तो यह इलेवन से भी कट जाएगा। इलेवन लिखेंगे, इलेवन, इलेवन, इलेवन गुना इलेवन क्या होता है, वन ट्वेंटी वन होता है, तो ये कट गया। इलेवन किससे कटेगा, इलेवन इलेवन से ही कटता है, ठीक है। इसे हम लिखेंगे two cross two cross eleven cross eleven one. अब हम पेयर करेंगे, पेयर पेयर, दो गुना दो है, इसका हम एक दो लेंगे, दो गुना इलेवन गुना इलेवन है, इसका हम एक इलेवन लेंगे, इलेवन क्रॉस वन।
वन को किसी भी नंबर से गुना करते हैं तो जो नंबर है वही आता है। इलेवन इंटू टू ग्यारह दूनी बाईस होता है। ये हमारा क्या हुआ, आंसर हो गया। ठीक है, आइए हम थर्ड क्वेश्चन सीखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, इसका हमको वर्गमूल निकालना है। अब हम इसका वर्गमूल निकालेंगे सेवन सेवन फोर फोर। ये देखेंगे किस नंबर से कटेगा, दो से हम कट करते हैं, दो तिहाई छः, एक बचा, दो अठे सोलह, फिर यहाँ एक बचा, दो सत्ते चौदह और दो दूनी चार। ठीक है, अब इसे हम दो से फिर कट करेंगे, दो एक कम दो, फिर यहाँ एक बचा, दो नवा अठारह, सात किससे कटेगा, दो तिहाई छः और एक बचा और यहाँ पे एक आया तो दो छक बारह। ठीक है, इसे हम फिर दो से कट करेंगे, दो नवा अठारह, यहाँ पे एक बचा, दो छक बारह और यहाँ पे फिर एक बचा, दो छक बारह, यहाँ पे तेरह है, दो छक बारह और यहाँ पे एक तेरह है तो एक बचा, यहाँ पे एक, दो अठे सोलह। ठीक है, फिर आठ आया, फिर ये हम, फिर इसे हम दो से कट करेंगे। जितना पहले हम स्मॉल नंबर से हमेशा कट करते हैं। ठीक है, अगर स्मॉल नंबर से कट नहीं होता है तो उसके आगे बढ़ते हैं। ठीक है, लेकिन यह स्मॉल नंबर से कट हो जा रहा है तो हम पहले उसी से कट करेंगे। ठीक है ना, ठीक है, अब दो से कट करते हैं नौ सौ अड़सठ को, दो चौका आठ, यहाँ पे एक बचा, दो अठे सोलह और दो चौका आठ। फिर इसे हम दो से कट करेंगे, दो दूनी चार, दो चौका आठ, दो दूनी चार, दो से दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो और एक सौ इक्कीस। एक सौ इक्कीस किससे कट होगा, इलेवन के टेबल में इलेवन गुना इलेवन क्या होता है, एक सौ इक्कीस होता है, तो क्या लिखेंगे इलेवन इलेवन। ये हमारा हो गया। अब हम इसे नोट करेंगे, अब हम इसे लिखेंगे दो गुना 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 ग्यारह गुना ग्यारह। दो दो का हम पेयर करेंगे। ठीक है, दो गुना दो है, इसका एक पेयर हुआ और एक दो हम यहाँ लिखेंगे। दो गुना दो एक पेयर हुआ, एक दो हम यहाँ लिखें। दो गुना दो एक पेयर हम यहाँ लिखें, ग्यारह इंटू ग्यारह, इसे एक ग्यारह हम यहाँ लिख देंगे। अब इसे हम गुना करेंगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ और ग्यारह अठे अठासी, अठासी, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, आज हमने गुणनखंड विधि से वर्गमूल निकालना सीखा है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, इससे आपको नोटिफिकेशन मिल सके। अब हम इसके अगले वीडियो में भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करना पढ़ेंगे। Thank you.